वेलकम बैक फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे टॉपिक जो आज तक कभी कभर नहीं हुआ अज देखे होंगे कि वो बीजली और जनरेटर से चलता है लेकिन आज के एक्सपरिमेंट में बीना बीजली और बीना जनरेटर का चलेगा वह कैसे चलेगा इसके लिए वीडियो को लास तक देखें सो फ्रेंड्स अब हम इस सेट अप को करेंगे रेडी तो वन वाई वन स्टेप बाई स्टेप हम आपको बताते जाएंगे कौन-कौन से कंपोनेंट यहां पर मेरे पास है तो सबसे पहले मेरे पास है एक इस टूल यहां पर हम रखेंगे एमलिफाइर बॉक्स अब मेरे पास है एमलिफाइर मसीन जो हाई कैपिसीटी का है जो डीजे सिस्टम में यूज किया जाता है इसको हम करेंगे प्रोपर सेट अप तो इसको सबसे पहले हम इस टूल के उपर रखते हैं इसके बारे में हम आपको बता दे तो यह डेड़ हजार वाट का एमलिफाइर है सो इस पर कंफ्यूजन है कि मुजिक सिस्टम जो हम साउंड वक्स कनेक्ट करेंगे तो क्या चलेगा या नहीं चलेगा तो यह है मेरे पास इस पीकर जो यह भी काफी हैवी कैपिसीटी का साउंड बॉक्स है काफी इसका साउंड है इसकी प्रोपर कनेक्शन करने के लिए एक इक्स्टेंशन बोर्ड की जरूरत होगी और ऑक्स केबल और वायर और इसक्रूप ड्राइव जिससे हम इसको कनेक्ट करेंगे अब यहाँ पर मेरे पास पावर नहीं है तो इसको कनेक्ट कैसे करेंगे तो अभी तक तो जनेरेटर भी यूज नहीं करेंगे ना बिजली यूज करेंगे तो कैसे कर सकते हैं इसको चलाने के लिए हम लगाये हैं सोलर सिस्टम जो जिसके साथ सोलर पैनल इनवर्टर और बैटरी है यहाँ पर जो इनवर्टर है एक नॉर्मल इनवर्टर 700VA का इनवर्टर है और 120H की बैटरी है और इसके साथ सोलर पर कनवर्ट करने के लिए सोलर पैनल और चार्ज कं टोलर MPPT का यूज किया गया है तो यहां पर हम आपको बता दें यह देखके ने हमें बहुत ही एक्साइटमेंट लगा कि सोलर पैनल लगाया हुआ है जिससे मूझीजिक सिस्टम चलाया जाएगा यह बहुत बड़ी बात है और सोलर पैनल की हम बात करें तो यहां पर लूम सोलर का मोनो क्रिश्टलीन सोलर पैनल लगा हुआ है और इस पयस की बात करें तो यह पर कोई भी ऐसा इस पैस अकुपाइड नहीं हुआ है यह एक पानी के टं नहीं है और यहां पर solar panel भी लगा हुआ है और यहां पर solar panel की capacity की बात किरें तो लगभग 700-800 watt के बीच में है solar panel लगा हुआ जो music system के साथ साथ घर के सभी उपकरन चलाये जाते हैं जैसे की light, pancart, tv, washing machine, freeze इन सभी का भी यूज किया जाता है सो फ्रेंड सोलर पैनल की जनकारी के लिए हम आपको बता दे हर जगा का solar panel का voltage और MPR चेंज होते रहता है तो यहां पर हम आपको बता दे यह बिहार है बिहार के पास में राजगीर है वहां पर यह solar system इंस्टॉल किया हुआ है तो यहां पर हम चेक करते हैं कि नवंबर के महीने में यह solar panel कितना power generate करता है तो यहां पर सबसे पहले हम voltage चेक करते हैं voltage चेक करने के लिए इसको जैसे कि आपको पता है कि clamp meter की जरूरत परती है तो मेरे पास एक clamp meter है जिससे हम इस solar panel की voltage को चेक करेंगे तो यहां पर इसकी जो voltage अभी आ रही है साम के चार बजने को है तो 44.52 volt काफी सही नमबर है solar panel की performance की मुकाबले की बात करें तो काफी सही नमबर है यह अब इसको एमपियर चेक करने के लिए इसको हम करेंगे इसको दोनों को short circuit करेंगे short circuit करने के बाद इसको हम एमपियर चेक करते हैं तो एमपियर इसका जो आ रहा है तो फ्रेंट्स अब हम चेक करते हैं solar panel की कितना एमपियर जनरेट कर रहा है तब यह सामके यह 3-4 बज रहा है, तो इसको चेक करने के लिए दोनों सूलर पैनल को हम पैरलल कनेक्शन कर दिये हैं, करने के बाद इसको सौर सर्कुट कर दिये हैं और क्लाम्प मीटर का एमपीयर पर हम सेट कर दिये हैं, तो इसको हम करते हैं चेक, अभी के टाइम में यह रहा है छे 6.6 MPR जनेरेट कर रहा है जैसा कि आपको पता है कि solar panel को parallel connection करने के लिए 2-in-1 mc4 connector का यूज किया जाता है और यहां पर output wire के लिए 6 square mm DC wire का यूज किया गया है या इसका benefits यह है कि solar system को यदि बढ़ाने की जरूरत पड़े जैसे कि अभी ये normal load चल रहा है इस पर और इसको बाद में यदि इस घर में यदि 3-5 kW solar panel लगाने की जरूरत पड़े तो यह DC wiring चेंज करने की जरूरत ना हो इसलिए यहां पर 6 square mm DC wire का यूज किया गया है और इसको फर्दर इसको extend किया जा सकता है तो उपर से आने वाली solar की wire यहां पर एक MPPT controller लगा हुआ MPPT का benefits यह है कि जब भी घर में load चलते रहेगा तो solar panel से ज्यादा voltage को power में convert करेगा और जब load नहीं रहेगा तो यह battery को भी charge करेगा और बाकी के generation को छोड़ देगा मतलब वो आपकी losses में count होगा यदि आपके घर में net meter या prepared meter लगा हुआ है तो वहां पर ज़्यादा और benefits इससे देखने को मिलेगा और यहां पर अभी तक कि हम बात करें तो यह 220 units की saving हुई है जो यह solar लगाने का main benefits है यदि हम बात करें इसकी connection की तो बड़ा simple connection है जो आप भी कर सकते हैं यहां पर solar का PV प्लस और PV माइनस दिया हुआ रहता है तो यहां पर उपर से आने वाली wire को हम यहां पर connect कर दिये उसके बाद यहां पर दिया हुआ battery in battery plus यहां पर यह दोनों को हम battery में जो wire जा रहा है उसको connect कर देंगे यहां पर दिया हुआ है कि जो inverter के जो input है वो socket से निकाल के आपको यहां पर connect कर देना है तो इसके लिए हम यहाँ पर एक socket बना लिए हैं यहाँ पर जो three pin socket होता है इसमें हम इसको output निकाल दे यहाँ पर हम generally inverter को connect करेंगे अब हम आ गए है हमलिफायर के back side में तो यहाँ पर एक point दिया हुआ है जो speaker के connection के लिए है तो यहाँ पर easily हम इसको कर दिये हैं lock और दूसरे wire को हम sound box से connect जोड़ देंगे तो यहाँ पर इसके sound box के wire निकला हुआ है जहाँ पर हम इसको connect कर दिये हैं तो plus को plus के साथ हो minus को minus के साथ connect कर दिये हैं इसको play करने के लिए aux cable है जो aux cable को इसके line के in में हम लगा देंगे तो line के in में हम लगा दिये हैं अब check करते हैं कि यह चल पाता है या नहीं तो इसको mobile का output mobile से input के लिए यह aux cable है यहाँ पर मेरा पूरा connection ready हो चुका है अब हम करेंगे inverter को start inverter मेरा हो गया ही start यहाँ पर आपको indication दिख गया होगा अब यहाँ पर इसके input में यहाँ पर indicator लगा हुआ इंडिकेटर में भी दिख रहा है कि यहाँ पर light आ चुका है अब हम मशीन को करेंगे start मसीन भी start हो चुका है और इसको connect करके check करते हैं तो यहाँ पर भी connection हो चुका है अब mobile से हम इसको start करते हैं अब इसका volume बढ़ा रहें जिसमें यह चेक करेंगे करेंगे तो यह काफी है वी साउंड पर अभी हम चलाए थे जो काफी तेज आवाज है जो नॉर्मल कहीं पर भी बजा सकते हैं और यह अब इसको हम टेकिनिकली समाजते हैं कि यह कितना बिजली कंजूम कर रहा है यह तो बड़ा लग रहा ह। यह हम वाल्यूम को भड़ हा रहे है तो इसको क्लैप मीटर के मदद से मिसको चेक करेंगे कि इसमें आउटपुट कितना ले रहा है तो इसके आउटपुट के वायर को इसको एंपियर में सेट कर देंगे इसके वायर में हम लगा देते हैं तो यहां पर हम एक प्लैप मीटर रखे हुए जिसे यह चेक करेंगे कि वाल्यूम बढ़ाने पर कितना पावर कंजूम करता है तो यहां पर आप स्क्रीन पर ध्यान रखेगा कि यह बढ़ेगा यहां पर कंक्लूजन यह निकल के आया कि एक सोलर सिस्टम लगा के उस पर म्यूजिक सिस्टम चलाया जा सकता है लेकिन यह कहां चलाया जा सकता है यह धियान रखने वाली बात है यदि कोई स्कूल का फंक्सन टेमपल कोई ऐसा फंक्सन जो डे के टाइम में होता है जहां पर जेनरेटर या विजली नहीं उपलब्द है वहाँ पर इस solar system को लगा कर वह चला सकते हैं इसका conclusion यह निकल के आया कि जब हम इसको full volume किये तो यह maximum 1.5 amp तक जा रहा था यहाँ पर inverter की जो capacity है वो लगवक 3 amp की है highest तो यहाँ पर कोई भी system हम 3 से नीचे का system हम चला सकते हैं यदि वो कोई चाह रहे हैं कि हमारे पास heavy capacity का है तो कितने kilowatt का system लगेगा तो उनको कम से कम पांच 3 kilowatt और 5 kilowatt का inverter लगा के एक generator खरिदने की tension से मुक्त हो सकते हैं तो फ्रेंट्स यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो के comment section में हमें बताएं यदि आप वीडियो आपके काम का नहीं है तो उन सभी electrician और music system जो चला रहे हैं जो DJ का काम करते हैं उनके साथ share करें में भी उनको यह वीडियो पसंद आए यदि आपके पास इससे बड़ा DJ system है जिसको आप चलाना चाहते हैं और इसकी proper installation और complete components के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे website www.loomsro.com और हमारे नजदी की dealer distributor से आप संपर कर सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में thank you so much